भारत का सम्विधान भारत गनराज्य का सर्वोच लिखित विधान भारत का सम्विधान भारत का सर्वोच विधान है जो सम्विधान सभाद्वारा 26 नवंबर 1949 को पारित हुआ तथा 26 जनवरी 1950 से प्रभावी हुआ ये दिन, 26 नवंबर, भारत के सम्विधान दिवस के रूप में घोशित किया गया है. जबकि 26 जनवरी का दिन भारत में गंतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है. भारत के सम्विधान का मूल आधार भारत सरकार अधिनियम 1935-1935 को माना जाता है. भारत का सम्विधान वि जुलाई 1946 में निर्वाचन हुए थे सम्विधान सभा की पहली बैठक दिसमबर 1946 को हुई थी इसके ततकाल बाद देश दो भागों भारत और पाकिस्तान में बढ़ गया था सम्विधान सभा भी दो हिस्सों में बढ़ गई भारत की सम्विधान सभा और पाकिस्तान की सम्व पूरा कर लिया और 26 जन्वरी 1950 को ये सम्विधान लागू हुआ। इसी दिन की याद में भारत में हर वर्ष 26 जन्वरी को गंतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। भारतिय सम्विधान को पूर्ण रूप से तयार करने में दो वर्ष, 11 माह, 18 दिन का समय लगा था। परंतु इसके निर्मान के समय मूल सम्विधान में 395 जो 22 भागों में विभाजित थे इसमें केवल 8 अनुसुचिया थी। समविधान में सरकार के संसदिय स्वरूप की व्यवस्था की गई है जिसकी सनरचना कुछ अपवादों के अतिरिक्त संघिय है केंद्रिय कार्यपालिका का सामविधानिक प्रमुख राश्ट्रपती है भारत के सम्विधान की धारा 89 के अनुसार, केंद्रिय संसत की परिशद में राष्ट्रपती तथा दो सदन है जिन्हें राज्यों की पर प्रधानमंत्री होगा, राष्ट्रपती इस मंत्रिपरिशद की सलाह के अनुसार अपने कार्यों का निश्पादन करेगा इस प्रकार वास्तविक कारेकारी शक्ती मंत्रि परिशद में नहित है जिसका प्रमुक प्रधान मंत्री है जो वर्तमान में नरेंद मोदी है मंत्रि परिशद सामुहिक रूप से लोगों के सदन, लोक सभा के प्रती उत्तरदाई है प्रत्य एक राज्य में एक विधान सभा है उत्तर प्रदेश, बिहार, महराष्ट्रा, करनाटक, आंध्रप्रदेश और तैलंगाना में एक उपरी सदन है जिसे विधान परिशद कहा जाता है राज्य पाल राज्य का प्रमुख है, प्रत्य एक राज्य का एक राज्य पाल होगा तथा राज्य की कार्यकारी शक्ति उसमें नहित होगी मंत्र परिशद, जिसका प्रमुख मुख्य मंत्री है, राज्य पाल को उसके कार्यकारी कार्यों के निश्पादन में सलाह देती है राज्य की मंत्र परिशद से राज्य की विधान सभा के प्रती उत्तरदाई है समविधान की सात्वी अनुसूची में संसद तथा राज्य विधाइकाओं के बीच विधाई शक्तियों का वित्रन किया गया है तथा इसी अनुसूची में सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने के अधिकारों का उलेख है इसके अंतर्गत तीन सूचिया है संग सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची, अवशिष्ट शक्तिया संसद में विहित है, केंद्रिय प्रशासित भू भागों को संगराज्य क्षेत्र कहा जाता है भारतिय समविधान के भाग, भारतिय समविधान 22 भागों में विभजित है तथा इसमें 395 अनुच्छेद एवं 12 अनुसूचिया है अधिक जानकारी भाग, विशय, इतिहास्त मुख्य लेक, भारतिय समविधान का इतिहास द्वितिय विश्वयूत की समाप्ती के बाद जुलाई 1945 में ब्रिटेन ने भारत संबंधी अपनी नई नीती की घोशना की तथा भारत की समविधान सभा के निर्मान के लिए एक कैबिनेट मिशन भारत भेजा जिसमें तीन मंत्री थे 15 अगस्ट 1947 को भारत के स्वतंत्र हो जाने के पश्चात समविधान सभा की घोशना हुई और इसने अपना कार्य 9 दिसमबर 1947 से आरंब कर दिया समविधान सभा के सदस्य भारत के राजियों की सभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुने गए थे जवाहरलाल नहरू, डॉक्टर भीमराव अमबेटकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सर्दार वललभ भाई पतेल, मौलाना अबुलकलाम आजाद आदी इस सभा के प्रमुक सदस्य थे इस सम्विधान सभा ने दो वर्ष, ग्यारा माह, अठारा दिन में कुल एकसो चौदा दिन चर्चा की सम्विधान सभा में कुल 12 अधिवेशन किये तथा अंतिम दिन 284 सदस्यों ने इस पर हस्ताक्षर किया और सम्विधान बनने में 166 दिन बैठक की गई इसकी बैठकों में प्रेस और जनता को भाग लेने की स्वतन्तरता थी भारत के समविधान के निर्मान में समविधान सभा के सभी 389 सदस्यों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, 26 नवंबर 1949 को सविधान सभा ने पारित किया और इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था. इस सविधान में सरवाधिक प्रभाव भारत शासन अधिनियम 1935 का है इसमें लगबग 250 अनुच्चेद इस अधिनियम से लिए गए है. भारतिय समविधान की संरचना यह वर्तमान समय में भारतिय समविधान के निमनलिखित भाग है. एक उद्देशिका 470 अनुच्चेदों से युक्ट 25 भाग 12 अनुसुचिया. पांच अनुलगनक, Appendices, 105 सं अब तक 127 समविधान संचोधन विधेयक संसद में लाए गए है, जिनमें से 105 समविधान संचोधन विधेयक पारित होकर समविधान संचोधन अधिनियम का रूप ले चुके है. 124 समविधान संचोधन विधेयक 9 जनवरी 2019 को संसद में हैश अनुच्चेद अन्डिस को 368 समविधानिक संचोधन के विशेश बहुमत से पास हुआ, जिसके तहत आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग को शेक्षनिक संस्थाउमा 8 अगस्ट 2016 को संसद में वस्तू और सेवाकर, GST, पारितकर 101 वा समविधान संचोधन किया। पहली अनुसूची अनुच्छेद एक तथा चार राजे तथा संग राजिक शेत्र का वर्नन। तथा विधान सभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष, राज्यसभा तथा विधान परिशत के सभापती तथा उपसभापती के वेतन भत्ते, भाग्ग, उच्चितम न्यायाले के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते, भाग्ग, भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के वे अस्य, मंत्री, राष्ट्रपती, उप्राष्ट्रपती, न्यायाधीशों आधी के लिए शपत लिये जाने वाले प्रतिज्यान के प्रारूप दिये हैं। चोथी अनुसूची, अनुच्छेद 4, 1, 80, 2, राज्य सभा में स्थानों का आबंटन राज्यों तथा संग राज्य क्षेत्रों से। पाचवी अनुसूची, अनुच्छेद 244, 1, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जन जातियों के प्रशासन और नियंत्रन से संबंधित उपबंद। चठी अनुसूची, अनुच्छेद 244, 2, 275, 1, असम, मेघाले, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जन जातिक शेत्रों के प्रशासन के विशय में उपबंद। साथवी अनुसूची, अनुच्छेद 246, विशयों के वित्रण से संबंधित सूची, एक संग सूची, सूची, दो राज्य सूची, सूची, तीन समवर्ती सूची आठवी अनुसूची, अनुच्छेद 344, 1, 351, भाषाए 22 भाषाओं का उल्लेक नवी अनुसूची, अनुच्छेद 31, कुछ भूमी सुधार संबंधी अधिनियमों का विधिमान्य करण, पहला संविधान संशोधन, 1951, द्वारा जोडी गई ग्यारवी अनुसूची, अनुच्छेद 243, पंचायती राज, जिला पंचायत से संबंधित यह अनुसूची समविधान में 73 समविधानिक संशोधन, 1992, द्वारा जोडी गई बारवी अनुसूची, इसमें नगरपालिका का वर्नन किया गया है यह अनुसूची समविधान में 74 समविधानिक संशोधन, 1993, द्वारा जोडी गई आधारभूत विशेष्टाय समविधान प्रारूप समिती तथा सर्वोचन यायाले ने भारतिय समविधान को संघात्मक संविधान माना है, परंतु विद्वानों में मतभेध है अमेरिकी विद्वान इसको छद्म संघात्मक संविधान कहते हैं, हाला कि पूर्वी संविधान वेता कहते हैं कि अमेरिकी संविधान ही एक मात्र संघात्मक संविधान नहीं हो सकता समविधान का संघातमक होना उसमें नहित संघातमक लक्षणों पर निर्भर करता है, किन्तु माननिय सर्वोचन यायले ने इसे पूर्म संघातमक माना है भारतिय सम्विधान के प्रस्तावना के अनुसार भारत एक संप्रुभता संपन, समाजवादी, पंथनिर्पेक्ष, लोक्तांत्रिक, गनराज्य है संप्रभुता संप्रभुता शब्दकार्थ है सर्वोच या स्वतंत्र होना भारत किसी भी विदेशी और आंतरिक शक्ती के नियंत्रण से पुनरताह मुक्त संप्रभुता संपन राष्ट है ये सीधे लोगों द्वारा चुने गए एक मुक्त सरकार द्वारा शासित है तथा यही सरकार कानून बनाकर लोगों पर शासन करती है समाजवादी मुख्य लेक, समाजवाद समाजवादी शब्द समविधान के 1976 में हुए 42 वे संशोधन अधिनेयम द्वारा प्रस्तावना में जोडा गया ये अपने सभी नागरिकों के लिए सामाजिक और आर्थिक समानता सुनिश्चित करता है जाती, रंग, नसल, लिंग, घर्म या भाषा के आधार पर कोई भेदभाव किये बिना सभी को बराबर का दर्जा और अफसर देता है सरकार केवल कुछ लोगों के हाथों में धन जमा होने से रोकेगी तथा सभी नागरिकों को एक अच्छा जीवन स्तर प्रदान करने का प्रयत्न करेगी भारत ने एक मिश्रित फल का भाग है आर्थिक मॉडल को अपनाया है सरकार ने समाजवात के लक्षे को प्राप्त करने के लिए कई कानूनों जैसे अस्प्रिश्यता उन्मूलन, जमीदारी अधिनियम, समान वेतन अधिनियम और बाल श्रम निशेद अधिनियम आधी बनाया है पंथनिर पेक्ष मुखे लेक पंथनिर पेक्षिता पंथनिर पेक्ष शब्द सम्विधान के 1976 में हुए 42-वे संशोधन अधिनियम द्वारा प्रस्तावना में जोड़ा गया ये सभी पंथों की समानता और पातिक सहिश्नुता सुनिश्चित करता है भारत का कोई आधिकारिक पंथ नहीं है यह ना तो किसी पंथ को बढ़ावा देता है ना ही किसी से भेदभाव करता है ये सभी पंथों का सम्मान करता है वो एक समान व्यवहार करता है हर व्यक्ति को अपने पसंद के किसी भी पंथ का उपासना पालन और प्रचार का अधिकार है सबी नागरिकों, चाहे उनकी पाथिक मान्यता कुछ भी हो कानून की दृष्टी में बराबर होते हैं, सरकारी या सरकारी अनुदान प्राफ्ट स्कूलों में कोई पाथिक अनुदेश लागू नहीं होता लोकतांत्रिक मुखि लेक, लोकतंत्र भारत एक स्वतंत्र देश है, किसी भी स्थान से मत देने की स्वतंत्रता, संसद में अनुसूचित सामाजिक समूहों और अनुसूचित जनजातियों को विशिष्ट सीटे आरक्षित की गई है स्थानिय निकाय चुनाव में महिला उम्मीद्वारों के लिए एक निश्चित अनुपात में सीटे आरक्षित की जाती है सभी चुनावों में महिलाओं के लिए एक तहाई सीटे आरक्षित करने का एक विधेयक लंबित है हाला कि इसकी क्रियानवयन कैसे होगा यह निश्चित नहीं है भारत का निर्वाचन आयोग एक स्वतंत संस्था है और यह स्वतंत्र और मिश्पक्ष निर्वाचन करने के लिए सदैव ततपर है राज्शाही जिसमें राज्जे के प्रमुख वन्शानुगत आधार पर जीवनभर या पदत्याग करने तक के लिए नियुक्त किया जाता है के विप्रीत एक गंतांत्रिक राष्ट का प्रमुख एक मिश्चित अवधी के लिए प्रत्यक्षिया परोक्ष रूप से जनता द्वारा निर्वाचित होता है भारत के राष्ट्रपती पांच वर्ष की अवधी के लिए एक चुनावी कॉलेज द्वारा चुने जाते है शक्ती विभाजन ये भारतिय सम्विधान का सरवादिक महत्वपूर्ण लक्षन है राज्य की शक्तिया केंद्रिय तथा राज्य सरकारों में विभाजित होती है दोनों सत्ताएं एक दूसरे के अधीन नहीं होती है वे सम्विधान से उत्पन तथा नियंत्रित होती है सम्विधान की सर्वोच्चता सम्विधान के उपबंध संग तथा राज्य सरकारों पर समान रूप से बाध्यकारी होते हैं केंद्र तथा राज्य शक्ती विभाजित करने वाले अनुच्छेद निम्न दिये गए हैं अनुच्छेद चावण करोड 55,73,162,241 भाग-5 सर्वोच न्यायाले उच्च न्यायाले राज्य तथा केंद्र के मध्य वैधानिक संबंध अनुच्छेद साथ के अंतरगत कोई भी सूची राज्यों का संसद में प्रतिनेधित्व सम्विधान में संचोधन की शक्ती अनुच 368 इन सभी अनुच्छेदों में संसद अकेले संचोधन नहीं ला सकती है उसे राज्यों की सहमती भी चाहिए अन्य अनुच्छेद शक्ती विभाजन से संबंधित नहीं है लिखित सम्विधान अनिवार्य रूप से लिखित रूप में होगा क्योंकि उसमें शक्ती विभाजन का स्पष्ट वर्णन आवश्यक है अता संग में लिखित सम्विधान अवश्य होगा सम्विधान की कठोर्ता इसका अर्थ है सम्विधान संशोधन में राज्य केंद्र दोनों भाग लेंगे न्यायालेयों की अधिकारिता इसका अर्थ है कि केंद्र राज्य कानून की व्याख्या हेतु एक निश्पक्ष तथा स्वतंत्र सत्ता पर निर्भर करेंगे विधी द्वारा स्थापित न्यायाले ही संग राज्य शक्तियों के विभाजन का पर्यवेक्षन करेंगे न्यायाले समविधान के अंतिम व्याख्या करता होंगे भारत में ये सत्ता सर्वोच न्यायाले के पास है ये पांच शर्ते किसी सम्विधान को संघात्मक बनाने हेतु अनिवार्य है भारत में ये पांचों लक्षन सम्विधान में मौजूद है अतह ये संघात्मक है परन्तु भारतिय सम्विधान में कुछ विभेडकारी विशेशताई भी है भारतिय सम्विधान में कुछ विभेड कारी विशेशताय भी हैं एक, ये संग राज्यों के परस पर समझोते से नहीं बना है दो, राज्य अपना प्रिथक सम्विधान नहीं रख सकते है केवल एक ही सम्विधान केंद्र तथा राज्य दोनों पर लागू होता है भारत में दोयद नागरिक्ता नहीं है, केवल भारतिय नागरिक्ता है भारतिय सम्विधान में आपातकाल लागू करने के उपबंध है 352 अनुच्छेद के लागू होने पर राज्य केंद्र शक्ती प्रिथककरन समाप्थ हो जाएगा तथा वो एकात्मक सम्विधान बन जाएगा इस थिती में केंद्र राज्यो पर पूर्म संप्रभू हो जाता है 5. राज्यो का नाम, क्षेत्र तथा सीमा केंद्र कभी भी परिवर्तित कर सकता है बिना राज्यो की सहमती से 6. समविधान की सात्वी अनुसूची में तीन सूचिया है संघिय सरकार, संघिय, राज्य सूची, राज्य, तथा समवर्ती सूची, समवर्ती, इनके विश्यो का वित्रण केंद्र के पक्ष में है 6.1 संघिय सूची में सरवाधिक महत्वपूर्ण विशय है 6.2 इस सूची पर केवल संसद का अधिकार है 6.3 राज्य सूची के विशय कम महत्वपूर्ण है 5 विशेश परिस्थितियों में राज्य सूची पर संसद विधी निर्मान कर सकती है किन्तु किसी एक भी परिस्थिती में राज्य केंद्र हेतु विधी निर्मान नहीं कर सकते। प्रस्ताफ पासकर राज्य सभा को यह अधिकार दे सकती है केवल संबंधित राज्यों पर। क चार अनू दो सो तिरपन अंतराश्ट्रिय समझोते के अनुपालन के लिए संसद राज्य सूची विशय पर विधी निर्मान कर सकती है। क पाच अनू 356 जब किसी राज्य में राश्ट्रपती शासन लागू होता है उस थिती में संसद उस राज्य हितु विधी निर्मान कर सकती है। साथ, अनुच्छेद 155 राज्य पालों की नियुक्ती पुनरताह केंद्र की इच्छा से होती है इस प्रकार केंद्र राज्यों पर नियंतरन रख सकता है। ये निर्देश किसी भी समय दिये जा सकते हैं, राज्य इनका पालन करने हेतु बाध्य है। यदि राज्य इन निर्देशों का पालन न करे तो राज्य में सम्वेधानिक तंत्र असफल होने का अनुमान लगाया जा सकता है। 10. अनु 312 में अखिल भारतिय सेवाओं का प्रावधान है ये सेवक नियुक्ती, प्रशिक्षन, अनुशासनात्मक शेत्रों में पुनर्त, केंद्र के अधीन है जबकि ये सेवा राज्यों में देते हैं राज्य सरकारों का इन पर कोई नियंतरन नहीं है। 11. एकी कृत न्यायपालिका 12. राज्यों की कार्यपालिक शक्तिया संघिय कार्यपालिक शक्तियों पर प्रभावी नहीं हो सकती है। सम्विधान की प्रस्तावना सम्विधान के उद्देश्यों को प्रकट करने हेतु प्राया उनसे पहले एक प्रस्तावना प्रस्तुत की जाती है भारतिय सम्विधान की प्रस्तावना अमेरिकी सम्विधान से प्रभावित तथा विश्व में सर्वश्रेष्ट मानी जाती है प्रस्तावना के नाम से भारतिय सम्विधान का सार, अपेक्षाय, उद्देश्य उसका लक्ष्य तथा दर्शन प्रकट होता है प्रस्तावना ये घोशना करती है कि सम्विधान अपनी शक्ती सीधे जनता से प्राप्त करता है इसी कारण ये हम भारत के लोग इस वाक्षे से प्रारंब होती है केहर सिंग बनाम भारत संग के वाद में कहा गया था कि समविधान सभाब भारतिये जनता का सीधा प्रतिने धित्व नहीं करती अतह समविधान विधी की विशेश अनुकृपा प्राप्त नहीं कर सकता, परंतु न्यायाले ने इसे खारिच करते हुए समविधान को सर्वोप आर्थिक और राजमीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अफसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा। अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। नीती निर्देशक तत्व भारतिय सम्विधान के इस भाग में नीती निर्देशक तत्वों का रूपाकार निश्चित किया गया है। मौलिक अधिकार तथा नीती निर्देशक तत्वों में भेद बताया गया है और नीती निर्देशक तत्वों के महत्व को समझाया गया है। भाग चार का मूल कर्तव्य मूल कर्तव्य मूल सविधान में नहीं थे। 42 वे सम्विधान संचोधन में मूल कर्तव्य 10 जोड़े गये है। ये रूस से प्रेरित होकर जोड़े गये तथा सम्विधान के भाग चार का के अनुच्छेद 51 अमें रखे गये है। वर्तमान में ये 11 है. 11 वा मूल करतव्य 86 वे सम्विधान संशोधन में जोड़ा गया. 51 का मूल करतव्य भारत के प्रत्येक नागरेक का ये करतव्य होगा कि वौ कत सम्विधान का पालन करे और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध वजराष्ट्रगीत और 6. देश की रक्षा करे और आहवान किये जाने पर राष्ट की सेवा करे। आगर भारत के सभी लोगों में समरस्ता और समान भरात्रित्व की भावना का निर्मान करे जो धर्म, भाशा और प्रदेश या वर्ग पर आधारत सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध है च, हमारी सामासिक संस्कृती की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षन करे च, प्राकृतिक पर्यावरन की, जिसके अंतरगत वन, जील नदी और वन्यजीव है, रक्षा करे और उसका सम्वर्धन करे तथा प्रानी मात्र के प्रती दयाभाव रखे सामुहिक गतिविदियों के सभीक शेत्रों में उतकर्ष की और बढ़ने का सतत प्रयास करे जिससे राष्ट निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धी की नई उचायों को छूले त, यदि माता पिता या सनरक्षक है, 6 वर्ष से 14 वर्ष तक की आयू वाले अपने यथा स्थिती, बालक या प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा का अफसर प्रदान करे संशोधन मुखे लेक भारतिये सम्विधान में अब तक 105 बार संचोधन किया जा चुका है जबकि सम्विधान संचोधन के लिए अब तक 127 बिल लाए जा चुके है इन्हें भी देखे सम्विधान दिवस भारत भारतिये सम्विधान का इतिहास भारतिय सम्विधान सभा संगवाद, फेद्रिलिस्म, आर्टिकल पंद्र सम्विधानवाद भारतिय दंद सहिता गंतंत्र दिवस महत्वपूर्ण अनुच्छेद अनुच्छेद एक, भारत राज्यों का संग होगा अनुच्छेद दो, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना अनुच्छेद तीन, राज्य का निर्मान तथा सीमाओ या नामों में परिवर्तन अनुच्छेद चार, पहली अनुसूची वज चौथी अनुसूची के संशोधन तथा दो और तीन के अधीन बनाई गई विधिया अनुच्छेद पाँच, सम्विधान के प्रारंब पर नागरिक्ता अनुच्छेद छे, भारत आने वाले व्यक्तियों को नागरिक्ता अनुच्छेद साथ, पाकिस्तान जाने वालों को नागरिक्ता, अनुच्छेद आठ, भारत के बाहर रहने वाले व्यक्तियों का नागरिक्ता अनुच्छेद नो, विदेशी राज्य की नागरिक्ता लेने पर नागरिक्ता का न अनुच्छेद दस, नागरिक्ता के अधिकारों का बना रहना अनुच्छेद ग्यारा, संसत द्वारा नागरिक्ता के लिए कानून का विनियमन अनुच्छेद 12, राज्य की परिभाषा अनुच्छेद 13, मूल अधिकारों को असंगत या अलपी करण करने वाली विधिया अनुच्छेद 14, विधी के समक्ष समानता अनुच्छेद 15, धर्म, मूल वंश, जाती, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक अनुच्छेद 16, लोक नियोजन में अफसर की समानता अनुच्छेद 17, अस्प्रिश्यता का अंत अनुच्छेद 18, उपादियों का अंत अनुच्छेद 19, अभिव्यक्ती की स्वतंत्रता अनुच्छेद 19, सूचना का अधिकार अनुच्छेद 20, अप्राधों के दोश सिद्धी के संबंध में सनरक्षन अनुच्छेद 21, प्रान और देएक स्वतंत्रता का सनरक्षन अनुच्छेद 21A, 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार, निच्टा का अधिकार भी अनुच्छेद 21 के अंतरगत ही आता है अनुच्छेद 22, कुछ दशाओं में गिरफतारी से सरंक्षन अनुच्छेद 23, मानव के दुर्व्यापार, बेगारी एवं बलाच श्रम पर प्रतिबंद अनुच्छेद 24, 14 वर्ष से कम आयू के बच्चों को कार खानों, खान या किसी खतरना को द्योग में कारे नहीं कराया जा सकता है अनुच्छेद 25, धर्म का आचरण और प्रचार की स्वतंतरता अनुच्छेद 26, धर्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंतरता अनुचेद 39 अलपसंख्यक वर्गों के हितों का सनरक्षुन, अनुचेद 39 शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अलपसंख्यक वर्गों का अधिकार, अनुचेद 32 समवेधानिक उपचारों का अधिकार, समवेधान की आत्मा, अनुचेद 49 से सभी के लि समान नागरिक सहिता अनुच्छेद अर्तालीस क्रिशी और पशुपालन संगठन अनुच्छेद अर्तालीस ए पर्यावरन वन तथा वन्य जीवों की रक्षा अनुच्छेद उन्चास राष्ट्रिय स्मारक स्थानों और वस्तुओं का संरक्षन अनुचेद 50, कार्यपालिका से न्यायपालिका का प्रिथक्करन अनुचेद 51, अंतर राष्ट्रिय शांती और सुरक्षा अनुचेद 51 ए, मूल करतव्य अनुचेद 52, भारत का राष्ट्रपती अनुचेद 53, संक की कार्यपालिका शक्ती अनुचेद 54, राष्ट्रपती का निर्वाचन अनुचेद 55, राष्ट्रपती के निर्वाचन प्रडाली अनुचेद 56, राष्ट्रपती की पदावधी अनुचेद 57, पुनर निर्वाचन के लिए पात्रता अनुच्छेद 58 राष्ट्रपती निर्वाचित होने के लिए अहर्ताए अनुच्छेद 60 राष्ट्रपती की शपत अनुच्छेद 61 राष्ट्रपती पर महाभ्योग चलाने की प्रक्रिया अनुचेद 63, भारत का उप्राष्ट्रपती अनुचेद 64, उप्राष्ट्रपती का राज्य सभा का पदेन सभापती होना अनुचेद 65, राष्ट्रपती के पद की रिक्त पर उप्राष्ट्रपती के कार्य अनुचेद 66, उप्राष्ट्रपती का निर्वाचन अनुचेद 68 उप राष्ट्रपती के पद की रिक्त पद भरने के लिए निर्वाचन अनुचेद 79 उप राष्ट्रपती द्वारा शपत अनुचेद 70 अन्य आकस्मिक्ता में राष्ट्रपती के कर्तव्यों का निर्वहन अनुचेद 71, राष्ट्रपती और उप्राष्ट्रपती के निर्वाचन संबंधित विशे अनुचेद 72, क्षमादान की शक्ती अनुचेद 73, संग्व की कारेपाले का शक्ती का विस्तार अनुचेद 74, राष्ट्रपती को सलाह देने के लिए मंत्री परिशद अनुचेद 75, मंत्रियों के बारे में उप्बंध अनुचेद 76, भारत का महान्याएवादी अनुचेद 77, भारत सरकार के कारे का संचालन अनुचेद 78, राष्ट्रपती को जानकारी देने के प्रधान मंत्री के कर्तव्य अनुचेद 89, संसत का गठन अनुचेद 80, राजे सभ प्राफसान और विघटन अनुचेद सतासी राष्ट्रपती का विशेश अभीभाशन